दोस्तों, आज के इस एजुकेशनल वीडियो में हम बात करेंगे P2P lending के बारे में। इसका क्या मतलब होता है, कैसे काम करता है, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आपको जानना बहुत जरूरी है P2P lending के बारे में, और हमेशा की तरह एक्शनेबल इनपुट भी रहेगा। तो आप बने रहिए मेरे साथ, शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। अब दोस्तों, P2P lending का मतलब होता है कि peer to peer lending. ये एक ऐसा फाइनेंशियल सिस्टम है जहां पर इंडिविजुअल्स यानी लेंडर्स और बोरोअर्स सीधे तौर पर एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं बिना किसी ट्रेडिशनल बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये P2P lending कैसे काम करते हैं, तो इसे भी मैं सिंप्लीफाई करता हूँ, आपको समझाने का एक प्रयास करता हूँ। देखिए, P2P lending के काम करने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। इस प्लेटफॉर्म पर लेंडर्स और बोरोअर्स अपने अकाउंट्स क्रिएट करते हैं और आज के डेट में काफी सारे प्लेटफॉर्म्स मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे LenDenClub, लैंडबॉक्स, फेयरसेंट और भी बहुत सारे। लेकिन आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में मैं रेफर करूंगा LenDenClub को। अब ये एक लीडिंग P2P lending platform है दोस्तों। इसे ओन करते हैं इनोफिन सॉल्यूशंस प्राइवेट लिमिटेड, जो एक RBI registered NBFC P2P है। 2015 से ये ऑपरेशनल है। LenDenClub पर मिनिमम इन्वेस्टमेंट केवल 10,000 रुपए से शुरू होती है। 85 लाख से अधिक कस्टमर्स इनके साथ जुड़े हुए हैं। 85 लाख का बहुत बड़ा नंबर होता है दोस्तों। 12% पर एनम तलक के रिटर्न्स यहाँ पॉसिबल है। यहाँ तक 11,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट्स इनके प्लेटफॉर्म के माध्यम से टिल डेट हो चुकी है। इनके ICICI trusteeship services fund handling को पूरी तरह से सिक्योर्ड रखते हैं। यहाँ पर आप इनके portfolio performance को भी देख सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गए लिंक को क्लिक करें, अपनी स्टडी करें और एक्सप्लोर करें। अपना होमवर्क ज़रूर करके किसी भी निवेश का फैसला लें। तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो मेरे नज़र में आया और मैंने आपके साथ शेयर किया ताकि आपको मैं अच्छे से एग्जाम्पल दे पाऊँ और आपको हमेशा की तरह एक्शनेबल इनपुट भी प्राप्त हो सके। लेकिन यहाँ काम कैसे होता है, देखिए, लेंडर्स यानी इन्वेस्टर्स जो ज़्यादा रिटर्न्स कमाना चाहते हैं वो अपने फंड्स को इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से invest करते हैं। वहीं बोरोवर्स जो लोन की ज़रूरत रखते हैं वो अपने लोन रिक्वायरमेंट्स सबमिट करते हैं। प्लेटफॉर्म क्रेडिट वर्दी बोरोवर्स का पूल बनाता है based on various parameters of course. Investors को सिर्फ उनके प्रोडक्ट FMPP में invest करना होता है और प्लेटफॉर्म अपनी टेक्नोलॉजी के साथ इन्वेस्टमेंट बहुत सारे बोरोवर्स में डिवाइड करता है फॉर हाईएस्ट रिटर्न्स और साथ ही साथ आपका रिस्क मिटिगेट करता है।
बॉरोअर्स लोन अमाउंट का उपयोग अपनी ज़रूरतों के लिए करते हैं, जैसे कि बिजनेस एक्सपांशन, एडुकेशन या कोई पर्सनल रीज़न। ये कुछ रीजंस हो सकते हैं, राइट, जिसकी वजह से यूजुअली लोग पैसा बोरो करते हैं। अब जब बोरोअर्स अपने लोन्स को टाइम पर रीपे करते हैं तो उन्हें उस लोन पर इंटरेस्ट देना होता है। ये इंटरेस्ट अमाउंट लेंडर्स के लिए प्रॉफिट होता है। लेकिन अगर बोरोअर लोन को टाइम पे रीपे नहीं करता है तो उसकी क्रेडिट स्कोर पर भी असर पड़ सकता है और फ्यूचर में उसे लोन्स मिलने में मुश्किल हो सकती है, क्योंकि P2P lending काफ़ी ट्रांसपेरेंट होता है और ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है दोस्तों। यहाँ पर सारे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड किए जाते हैं। ये प्लेटफॉर्म लेंडर्स और बोरोअर्स के लिए सिक्योर और कन्वीनियंट है। P2P lending का एक और फायदा है कि इसमें इन्वेस्टर को अच्छे रिटर्न्स मिल जाते हैं। साथ ही साथ लेंडर्स और बोरोअर्स के बीच की मिडलमैन की कमी से ये कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है। लेकिन जैसे इन्वेस्टमेंट में रिस्क को समझना भी ज़रूरी है, तो P2P lending के भी कुछ रिस्क होते हैं। लेंडर्स को बोरोअर्स के क्रेडिट वर्दीनेस को अच्छे से समझना चाहिए, क्योंकि यहाँ अगर कुछ गलती हुई तो कैपिटल पर रिस्क होता है। और बोरोअर्स को भी लोन रीपेमेंट को टाइम पर करना चाहिए ताकि कम्युनिटी के लिए ये सुविधा अच्छे से चल सके और इसका लाभ सभी उठा भी सके। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि P2P lending क्या है और कैसे काम करता है। इसके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन मैं जानता था मैंने आपके साथ शेयर की है। ये एक इनोवेटिव फाइनेंशियल सिस्टम है जिसकी पॉपुलैरिटी धीरे धीरे बढ़ रही है। आप भी ज़रूर इस इनोवेटिव फाइनेंशियल सिस्टम का हिस्सा बने। LenDenClub की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, एक्सप्लोर करें और अपने विचार कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर लिखें। और हमेशा की तरह किसी भी निवेश का जो फैसला है दोस्तों, वो अपने रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र के सलाह से ही लीजिएगा। तो इसी के साथ करते हैं कंक्लूड इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में, लेकिन तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा। पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस देखना अगर आपको पसंद है ना, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।